नमस्ते सस्रिया काल अस्सलाम वालेकुम मैं शाफ कुनम आपके अपने चैनल पर एक नई रेसिपी लेके आए हूँ आज हम बनाएंगे चमपारन स्टाइल में वेज मटन वेज मटन यानी की कठल कठल का सीजन है तो कठल की ये नई रेसिपी को जरूर ट्राइगी जिएगा आई होप आपको बहुत पसंद आएगा बहुत इजी रेसिपी है इसे कोई भी बना सकता है तो चलिए इसे फटा फट बनाना सीखते हैं अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें सबसे पहले हमने लिया है ये कठल क पीसेज कर लिये थोड़े बड़े बड़े पीसेज की हैं जिससे कि यह जब हम इसे कुक करेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा कठल हमने लिया है 700 ग्राम इसमें हम प्याच के स्लाइज आड़ करेंगे और जितना कठल है उसका हाफ हमें इसमें प्याच के दो से तीन हरी मिर्च एड़ करेंगे यह 3-4 यह मैं तुकड़ा है दालचीनी का टुकड़ा है तीन से चार हमने लॉग ली है जावितरी का एक टुकड़ा है और साथ आर्ट हमने ले लिया है लॉंग एक बड़े धेउस सारे एक टेबल स्पून इसमें हम देगी मर्च एड़ करेंगे कश्मीरी मर्च जिसे बोलते हैं वो एड़ करेंगे इसे जो है कलर बहुत अच्छा आएगा सारे spices एड़ करने के बार लास्क में हमें इसमें जो है salt एड़ करना है अपने taste के according half teaspoon इसमें हम गरम-मसाला एड़ करेंगी यह घर का बना हुआ गरम-मसाला है इसका लिंक हमने description box में दे रखा है और लास्क में हमें इसमें एड़ करना हुआ हलका सा गरम करके ठंडा किया हुआ mustard oil और यह हमने जो है इसमें एड़ कर दिया है दो हमने सावुत लेसण भी एक कर दिया है क्salूकी मटन में सावुत लेसण एड़ करते हैं तो इसमें हम 4 table spoon oil हमने एड़ कर दिया है mustard oil और इसे हमें अच्छी तरीके से mix कर लेना है mix करने के बाद हम इसे 10-15 मिनिट के लिए रेस्ट करने देंगे कवर करके आप चाहे तो डिरेक्ट भी बना सकते हैं लेकिन रेस्ट करने देंगे तो इसमें जो स्पाइस हैं अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएंगे फ्लेवर अच्छा हैगा अब हम वेज मटन जो हमने मेरिनेट करके रखा हु बरतन में कुक करें जिसकी जो तल्ली होती है वो एकदम मोटी होनी चाहिए आप चाहे तो कुकर में भी इसे कुक कर सकते हैं कड़ाई में बिल्कुल भी इसे कुक ना करें वह टेस्ट नहीं आएगा अब इसमें हम आधा गलास पानी आड़ करेंगे क्योंकि यह कठल कभी पानी नहीं चोड़ता है इसलिए हम इसमें पानी आड़ कर देंगे उसके बाद हम इसे फिर से कवर करके इसे कुक करना है एकदम स्लो फ्लेम पे बहुत एज़ी रेसेपी है आपको जादा इसमें जो है मसाला भुनने की ज़रुवत नहीं है और इसे कभी भी आप चलते फ जितना आपको ग्रेवी रखना है आप उत्ती ग्रेवी रख सकते हैं इसका कलर देखे कितना अच्छा है इसमें जो कठल है वो भी बहुत अच्छी तरीके से कोखो चुका है और इसके साथ साथ जो इसमें लेसुन डाला था वो भी बहुत ही अच्छा लग रहा देखने मे तो यह बहुत ही मज़ेदार है तो इन गर्मियों में ज़रूर वेज मटन की रेसेपी ट्राइ कीजिए गाई होप आपको बहुत पसंद आए वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें